पैलेस्टीन से इंडियंस को निकालने का सबसे पहला ये ऑपरेशन हो रहा है। इंडिया ने ये अरेंजमेंट किया है कि वहाँ हाउस से लेने का और ला करके उनको सेव करने का, और सारे लोगों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। ये भी कहा फाइनेंस मिनिस्टर जी ने कि हमारे जो भी लोग हैं उनको मैं एक एक व्यक्ति को यहाँ पे सकुशल लाऊंगा, ये मेरी गारंटी है। और फ्लाइट्स के पूरे अरेंजमेंट हैं और शिप के भी अरेंजमेंट कर लिए गए। दोनों कंट्रियों से आश्वासन मिल गया, दोनों कंट्री भी हमारे लोगों को लाने के लिए मदद कर रहे हैं।
नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का HDV News पर। आपको बता दें कि भारत के लोग जो इस वक्त इजराइल और हमास के बीच जारी जंग के बीच फिलिस्तीन और इजराइल में फंसे हैं, उन सभी की वतन वापसी के लिए केंद्र सरकार ने Operation Ajay लॉन्च किया है, जिसकी जानकारी खुद विदेश मंत्री एस जयशंकर द्वारा पोस्ट डालकर दी गई है। जहां पर आपको बता दें कि आज पहली फ्लाइट जो है वो रवाना हो गई है भारतीयों की वतन वापसी के लिए, जिन्हें इजराइल और फिलिस्तीन दोनों जगह से बाहर निकाला जाएगा। और ये पहली बार नहीं है जब भारत की सरकार इस तरीके से युद्ध स्तर में फंसे हुए अपने भारतीयों को निकाल के ला रही है। आपको बता दें कि जब इस तरीके से मामले आते हैं तो एक आप कह सकते हैं कोट याद आता है जो सुषमा स्वराज जी ने लिखा था कि अगर भारत के लोग मार्स पर भी फंसे रहेंगे तो इंडियन एम्बेसी उन्हें ढूंढ कर निकालेगी। और यहाँ पर भी आपने देखा बैक टू बैक ऐसे एग्जाम्पल्स देखने के लिए मिल रहे हैं। और अब इस पूरे मामले पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ मौजूद है वरिष्ठ पत्रकार अजय पत्रकार जी। सर, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। अब जिस तरीके से Operation Ajay चलाया जा रहा है और वहां यानी युद्ध स्थल पर फंसे हुए भारतीयों को निकाला जाएगा, आज पहली फ्लाइट रवाना हो चुकी है, क्या कहेंगे आप?
देखिए, इतना बढ़िया, इतना अर्जेंट और इतने लार्ज स्केल पे और इतना परफेक्ट अरेंजमेंट किया गया है कि भारत सरकार का एक मतलब मानना पड़ेगा। दूसरा क्या है कि वहाँ पे क्या किया है, तेल अबीब इजराइल में तेल अबीब और पैलेस्टीन में रामोल्ला, वहाँ पे बाकायदे सेंटर बना दिए गए ट्वेंटी फोर आवर्स और पूछे पूरे सातों दिन बराबर सब खुले रहेंगे। दिल्ली में उसके ऑपरेशन वो बना दिए गए हैं हेल्पलाइन सेंटर। दूसरी आपको पता है हेल्पलाइन सेंटर के नंबर दे दिए गए हैं कई सोशल मीडिया में और उन सबको इन्फॉर्म कर दिया गया बाई फ़ोन। तो बी ट्वेंटी लोग पैलेस्टीन में फंसे हुए हैं और अठारह सौ लोग इजराइल में हैं। और आपको बता रहे हैं इन सब के साथ उनको फ़ोन करके रजिस्ट्रेशन हो चुके हैं और फ्लाइट पहुंच गई। इसके अलावा शिप तैयार कर लिए गए, अगर ज़रूरत पड़ी तो बाई शिप भी आएंगे। नेवी के शिप तैयार कर लिए गए, नेवी के शिप बिल्कुल रेडी कर दिए गए और नेवी के वो शिप रेडी किए गए हैं जो कि मिलिट्री के शिप हैं नेवी के, उसमें हर एक तरह सुरक्षात्मक व्यवस्था है। इसके अलावा जो सबसे बड़ा भारत ने काम किया वो ये किया है कि Israel में जितने लोग हैं उनको उनके घर से लाने की व्यवस्था और उन गाड़ियों से जो गाड़ी बहुत अच्छे सुरक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है उनको लाने की व्यवस्था, रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी हो चुके हैं और वहाँ से सारी आने की व्यवस्था हो गई। दूसरा एक अरेंजमेंट बाई इंडिया ने और किया है फास्ट स्पीड में कि बहुत कम समय में 1800 लोगों को यहाँ लाने का और 20 लोगों को पैलेस्टीन से लाने का। वहीं आपको एक ताजुब की बात बतला दें, जिस फ़िलिस्तीन की हम लोग बड़ाई कर रहे हैं उस फ़िलिस्तीन के डेवलपमेंट में इस गवर्नमेंट से पहले यूपीए के गवर्नमेंट और इंदिरा जी के गवर्नमेंट ने बहुत कुछ उनको सुविधाएं दी थी, बहुत कुछ पैसा दिया था, मगर आप अंदाज़ लगा लिया हमारे सिर्फ 20 आदमियों को उन्होंने रोज़गार दिया और वो 1800 लोगों को दे रहा। जो Israel ने दिया उन्होंने टॉप की नौकरियों में रखा है, टॉप के उसमें रखा, हाईली पेड उसमें। पैलेस्टीन में जो लोग हैं ये हाईली पेड उस पर नहीं है। दूसरी आपको बताना, जिस पैलेस्टीन का के ने बर्बर हत्या की है, हमास हमास ने हमला किया, वो हत्याएं की हैं, उनका भारत ने सपोर्ट नहीं किया, Israel का किया। उसी Israel के लिए यहाँ पे आईएनडीआई गठबंधन के लोग उनका साथ देना है पैलेस्टीन का। जबकि आपको एक वाकया बता दें, इंदिरा जी से सुबह पैलेस्टीन का जो हेड था वो इनसे गले मिलता और शाम को हमारी कश्मीर के लिए वो पाकिस्तान का समर्थन करता यासर अराफात। अब देखिए, इसके पहले जब भी अरेंजमेंट हुए तो तुरंत अर्जेंट नहीं हुए। इधर ये लड़ाई शुरू हुई सिर्फ हमास में हुई थी, दक्षिण से जो Israel का बिल्कुल आखिरी का इलाका है गाजा का, परंतु Israel में तेल अवीव तक से और नॉर्थ Israel तक की सारी व्यवस्थाएं कर लेंगे इतने स्पीड में। इसके पहले यूपीए शासन में और इसके पहले इराक युद्ध में आपने देखा होगा अरेंजमेंट ठीक से हो नहीं पाया था। पूरे हमारे जहाज़ तैयार हैं, पूरे रेडी के। दूसरी बात जो इन्होंने गाड़ियों के अरेंजमेंट किया ये बहुत। और आपको बता दें यूक्रेन में क्या हुआ, यूक्रेन में बाईस हज़ार पाँच सौ लोगों को इंडिया लेकर के आई। उसमें जो सबसे बड़ी बात थी कि वहाँ पे एक ट्रेन मार्ग खोजा, इंडिया ने ट्रेन मार्ग खोजा किस तरह से, मतलब एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन, तीसरे स्टेशन, उन सबको लेकर के आई। और जिस समय इंडियंस वहाँ से यूक्रेन के तमाम स्थानों से जब आए इंडियंस तो बाई ट्रेन भी आए, उनके लिए आप समझ लीजिए यूक्रेन का हमेशा राष्ट्राध्यक्ष कहता था यदि भारत चाहे तो वार दोनों लोगों का युद्ध रुका सकता। कई बार यूक्रेन ने खुद इस चीज़ की बड़ाई की कि जिस समय भारतीय निकले हैं उस उस दौरान रशिया ने कोई अटैक नहीं किया। दूसरी आपको बताना, भारत ने क्या अरेंजमेंट किया था, जो सबसे बड़ी बात यह थी यूक्रेन के साथ जो सबसे बड़ी बात थी, हंगरी, पोलैंड, रोमानिया और स्लोवाक रिपब्लिक, इन चार जगह से, इसके अलावा और भी कई सेंटर दूसरी कंट्रियों से भारत ने पूरा अरेंजमेंट कर रखा था भारतीय छात्रों को लाने का। बाईस हज़ार पाँच सौ छात्रों को लेकर के आए, उसमें नब्बे फ्लाइट्स, नब्बे फ्लाइट्स एयरफोर्स के चौदह विमान और नब्बे फ्लाइट्स ये इन्होंने पूरा ऑपरेट किया था। और सबसे बड़ी बात ये थी कि सूडान के साथ भी यही हुआ, सूडान के साथ भी ऑपरेशन किया गया और उस ऑपरेशन के सबसे ऑपरेशन कावेरी नाम रखा गया था। उसमें जितने भी थे उन सबको लाया गया, बहुत सकुशल लाया गया। इसकी बड़ाई पूरे उसमें पूरे वर्ल्ड में हुई थी। इसके अलावा अभी सोमालिया उन जगह से भी मोदी की गवर्नमेंट लेकर के आई। उसमें भी आपको बताना सबसे बड़ी ताजुब की बात थी, उन्होंने हमारे जो कर्मचारी थे उनके साथ अच्छा व्यवहार किया। भारतीय नर्सों को स्पेशल सम्मान दिया था। सोमालिया के आतंकवादियों ने भी कहा था कि कुछ भी हो, ये वास्तव में एक प्रयास, ये हम लोगों के लिए एक आदर्श है कि इन्होंने कितना अच्छा वर्क किया। ये सोमालिया ने कहा था, यूक्रेन भी कहता था। अब देखिए क्या है कि इसमें जयशंकर जी ने, अपने विदेश मंत्री जी ने बहुत बड़ा अरेंजमेंट किया। सबसे बड़ी बात, दिल्ली में twenty four hours into seven seven day का ऑफिस किया, तेल अवीव में किया और रामाल्ला में किया। वहाँ पैलेस्टीन, अब पैलेस्टीन से इंडियंस को निकालने का सबसे पहला ये ऑपरेशन हो रहा है। और कंट्रियों का अभी पैलेस्टीन से निकालने का ऑपरेशन नहीं हुआ है। दूसरी, अभी किसी भी कंट्री ने वो फ्लाइट लेकर के वो वहाँ पे जो लोग पहुँच रहे हैं, अब इंडिया ने ये अरेंजमेंट किया है कि वहाँ हाउस से लेने का और ला करके उनको सेव करने का, और सारे लोगों का रजिस्ट्रेशन हो चुका है, पूरे 1800 लोगों का रजिस्ट्रेशन हो, हो चुका है। और ऑलरेडी इतना बढ़िया जयशंकर जी ने किया। उन्होंने ये भी कहा फाइनेंस मिनिस्टर जी ने कि हमारे जो भी लोग हैं उनको मैं एक एक व्यक्ति को यहाँ पे सकुशल लाऊंगा, ये मेरी गारंटी है। इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। और फ्लाइट्स के पूरे अरेंजमेंट हैं और शिप के भी अरेंजमेंट कर लिए गए। सबसे बड़ी बात है, जब ये इनके अपने जहाज़ आएंगे तो उनकी सुरक्षा के लिए व्यवस्था कर लिए गए, कहीं से कोई फायर होता कुछ होता उसकी पूरी व्यवस्था कर ली। दोनों कंट्रियों से आश्वासन मिल गया, दोनों कंट्री भी हमारे लोगों को लाने के लिए मदद कर रहे हैं। और देखिए कि इस समय ये स्थित है कि प्रधानमंत्री ने जो साथ दिया है इजराइल का, तो इजराइल ने बहुत अच्छी बात कही। इजराइल के राष्ट्राध्यक्ष ने जिस तरह से भारत का सराहा है, पूरे इजराइल में एक इंडिया की एक अलग रिस्पेक्ट बढ़ी है और ये बहुत अच्छा काम हुआ। कभी भी इंडिया ने इजराइल का सपोर्ट नहीं किया था। और आपको ताजुब की बात बता दें, जब देश आज़ाद हुआ है तो सबसे पहले यहूदियों ने किया था। दूसरी बात है, इंग्लैंड में भारत की आज़ादी यहूदियों ने दी थी। यहूदियों ने यहूदियों ने वहाँ के पार्लियामेंट में लेबर पार्टी में सबसे ज़्यादा यहूदी थे, यहूदी ने किया हयूज़ है यहूदी। और आपको एक दुखद बात बताएं, देश की एक बहुत बड़ी महिला नेता वो यहूदी है, मगर कहने में शर्मा रही है, क्योंकि उसके वोट कम हो जाएंगे, मुस्लिम वोट कम हो जाएंगे। और आपको बता रहे इंटरनेशनल लेवल पे सभी लोगों ने, जर्मनी ने भी युद्धपोत भेज दिया है, उनको वे दिया है बाकायदे, अमेरिका ने अपने युद्धपोत भेज दिए हैं, भारत ने सिर्फ मौखिक समर्थन दिया है, मगर मौखिक समर्थन से ही भारत की आने वाली पीढ़ी को आपको बताना है, अगर यहूदियों का साथ मिला तो बहुत अच्छा एक वो होगा। ऐसा नहीं कि पैलेस्टीन का मगर पैलेस्टीन ने जो किया है वो जिस तरह से आतंकवाद किया, जिस तरह हत्याएं की, उसकी निंदा होनी चाहिए। अफसोस की बात निंदा नहीं हो रही। एक आपको और दुखद वाकया बता दें कि यही यूपीए के जो गठबंधन के इस समय के लोग हैं, उस समय आपको बताना, इस समय आईएनडीए हो गया, उस समय जब भारतीय वहाँ से यूक्रेन से आ रहे थे तो जो ज्योतिरादित्य सिंधिया, इन सब लोगों ने हाथ जोड़ के उन लोगों से नमस्ते किया। तो आपको बताना है उस समय ये इन्हीं मंत्रियों ने उस्काया था, ये जो विपक्ष के लोग हैं, नेताओं ने उस्काया था कि उन मंत्रियों से नमस्ते मत करना। तो जिस समय वो प्लेन के अंदर घुस रहे थे उस समय इंडियन से मंत्रियों ने, ज्योतिरादित्य सिंधिया, इन सब लोगों ने नमस्ते किया, तो इन लोगों ने नमस्ते नहीं किया। जब इंडिया पे उतरे तो इंडिया पे रिसीविंग करने मंत्री पहुँचे, उसमें खास तौर से ये अमेठी की सांसद भी थी, उनसे भी आप समझ लीजिए जब वो कई छात्र वो बड़े उससे करके, चूँकि ये उस्काया गया था। इस तरह की राजनीति अब नहीं होनी चाहिए। दूसरी, अब समय गुजर गया, अब लोगों की इतनी हिम्मत भी नहीं है कि इस तरह से उस्काएंगे। दूसरी बात, जो इजराइल में लोग हैं, अब भारतीय इतना समझदार हो गया है कि इतनी छोटी सी हरकत इन लोगों के कहने में नहीं करेगा। अफसोस यह है कि देश में एक अलग माहौल पैदा किया जा रहा है कि देश, देश हित में जो बोला गया है उसके अगेंस्ट में पैलेस्टीन का समर्थन खुल के किया जा रहा है आई इंडिया गठबंधन से। आप देखिएगा 2024 के इलेक्शन का सबसे बड़ा मुद्दा यही होगा और इजराइल का मुद्दा और पैलेस्टीन का मुद्दा सबसे बड़ा होगा, मतदान इसी उसमें होगा। मगर आपको बताना, हमेशा इजराइल जीता है, वही जीतेंगे जो इजराइल पक्ष का, इस युद्ध में भी जीतेंगे और भारत में भी वही लोग जीतेंगे जो इजराइल के साथ रहेंगे।
तो जैसा कि आपने अजय पत्रकार जी को सुना, उन्होंने Operation Ajay को लेकर काफ़ी सारी बातें कही है। उन्होंने ये भी बताया कि कितने स्टूडेंट जो इस वक्त फंसे हुए हैं जिनको निकालने के लिए भारत सरकार ये अभियान चला रही है और इससे पहले भी ऑपरेशन गंगा के तहत युद्ध स्तर से जो है अपने भारतीय नागरिकों को सरकार जो है बचा कर लेकर आई है। अब इसराइल के प्रधानमंत्री भी लगातार हमारे प्रधानमंत्री मोदी के साथ कॉन्टैक्ट में है, उनसे कॉल पर भी बात की थी और अब हमारे लोगों की यानी भारतीय लोगों की वतन वापसी जल्द देखने के लिए भी मिलेगी। तो ऐसे में आपने चर्चा पूरी सुनी है, आपकी जो भी राय हो इस पर हमें ज़रूर साझा करिएगा। धन्यवाद।